पचास दिन हो चुके हैं, सैकड़ों लोग मारे गए हैं Manipur में, हजारों लोग विस्थापित हुए हैं, पर प्रधानमंत्री ने अपनी चुप्पी नहीं तोड़ी है। वो व्यस्त थे कर्नाटक में, वो चुनाव प्रचार में लगे हुए थे, गृहमंत्री भी कर्नाटका में थे, जब भी Manipur जल रहा था तब भी चुप थे। और 24 दिन के बाद गृहमंत्री Manipur गए, तीन दिन वहां रहे, उसका कोई नतीजा नहीं निकला, कोई असर नहीं हुआ। जो शासन है Manipur में वो बिल्कुल गिर चुका है, शासन ही नहीं है, शासन का नाम ही नहीं है। पर सबसे दुखद बात यह है कि 50 दिन में हमारे देश के प्रधानमंत्री ने अपनी चुप्पी नहीं तोड़ी, एक शब्द नहीं कहा, एक बयान नहीं दिया, एक अपील नहीं दिया शांति के लिए, सद्भावना के लिए, अमन के लिए, कुछ नहीं किया, कुछ संकेत भी नहीं दिया। और देखिए, Manipur से हर एक सर, राजनीतिक पार्टी आती है यहाँ, एमएलए आते हैं, अलग-अलग पार्टियों के विधायक आते हैं, किसी से मिला नहीं, अपने ही पार्टी के विधायकों से नहीं मिले, विपक्ष की पार्टी छोड़िए, अपनी ही पार्टी के विधायकों से नहीं मिले। अभी गृहमंत्री 24 तारीख को सर्वदलीय बैठक बुला रहे हैं, इसका क्या मतलब क्या है? प्रधानमंत्री है नहीं, सर्वदलीय बैठक बुलाना है तो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में बुलाइए, और सर्वदलीय बैठक बुलाना है तो इम्फाल में बुलाइए। दिल्ली में बैठकर प्रधानमंत्री मौजूद नहीं है, वही गृहमंत्री जो Manipur जा चुके हैं, वही गृहमंत्री जो जिनका दौरा से कोई नतीजा नहीं निकला, सकारात्मक नतीजा नहीं निकला, वही इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। इसका क्या मतलब है? ये एक औपचारिकता है लोगों को कहने के लिए हम कि हमने एक सर्वदलीय बैठक बुलाई है। ये तो हम मांग कर रहे थे, हमने मांग की थी कि सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल Manipur जाए, प्रधानमंत्री अपनी चुप्पी तोड़े, कड़ी से कड़ी कार्रवाई कीजिए आप, कोई कौन रोक रहा है आपको? ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री बिल्कुल हट गए हैं, उन पर कोई असर नहीं है। और हमें समझ में नहीं आता कि देश के प्रधानमंत्री जो स-, दुनिया भर की बातें करते हैं, दुनिया भर के विषयों पर वो ज्ञान देते रहते हैं अपना ज्ञान, Manipur पर प्रधानमंत्री जी कभी ना कभी तो चुप्पी तोड़िए। देश इंतजार कर रहा है, Manipur के लोग इंतजार कर रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24।